नमस्कार दोस्तों, मैं नितिन और स्वागत है आपका मेरे चैनल TECH NITIN पर। दोस्तों, यदि आप paytm Money में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं Mutual Fund के लिए या फिर डीमैट अकाउंट के लिए, तो आपको डीमैट अकाउंट यदि ओपन करना चाहते हो तो उसके सारे चार्जेस के बारे में जानना जरूरी है। यदि आप ऑलरेडी ओपन कर चुके हो या फिर सोच रहे हो ओपन करने के, तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल्स में हम सारे चार्जेस को समझेंगे ताकि आपको जब भी ट्रेड करो तो आपको कोई नुकसान ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक Disclaimer आपको देना चाहूँगा वीडियो शुरू करने से पहले। ये वीडियो जो है कम्प्लीटली एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। यहाँ पे यदि हम किसी स्टॉक के बारे में या फिर फंड के बारे में बताते हैं तो वो आपको हम रिकमेंड नहीं करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगेन आप नए होंगे चैनल पे तो ज़रूर चैनल को Subscribe कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो चलिए विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए paytm Money में आपको सबसे पहले ऑल चार्जेस में डिलीवरी का चार्ज यहाँ पे सबसे पहले लिखा गया है, जो कि ज़ीरो है almost. Actually zero point zero one rupees लगता है, बट वो ज़ीरो ही हम कंसिडर करते हैं, ठीक है। आ, तो यदि आप कोई शेयर खरीदते हैं और उसे डिलीवरी लेना चाहते हैं अपने डीमैट अकाउंट में, तो zero point zero one rupees आपको वहाँ पे लगेगा। उसके बाद देखिए सेकंड इंट्राडे। इंट्राडे क्या होता है, यदि आप कोई एक शेयर आज ही खरीदते हो और आज ही बेच देते हो तीन बजे से पहले, या फिर जो भी जो स्क्वायर ऑफ टाइम होता है उससे पहले, तो यहाँ पे ये जो ऑर्डर है इंट्राडे में आपका काउंट होता है। और इस केस में देखिए आपको क्या ब्रोकरेज लगेगा, आगे मैं कैलकुलेट करके भी आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। एग्जाम्पल के साथ आपको बताऊंगा ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके। देखिए minimum of zero point zero five percent of turnover और ten rupees when there is no debit credit of share in demat account. तो इंटरडे ऑर्डर है तो आपको क्या लगेगा, देखिए zero point zero five of turnover, जैसे कि टर्नओवर यानी कि जैसे कि चार सौ का आपने शेयर खरीदा और चार सौ दस में बेचा तो आपका पूरा टोटल टर्नओवर हो जाएगा आठ सौ दस रुपये। आठ सौ दस रुपये के zero point zero five percent यदि दस रुपये से नीचे होते तो उतने कटेंगे, और यदि दस रुपये से ऊपर जा रहे हैं तो सिर्फ दस ही रुपये आपके कटेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए डिपॉजिटरी ए एम सी, यहाँ पे देखिए zero annual maintenance charges for demat account, यहाँ पे ऐसा लिखा है, बट यहाँ पे देखिए एनुअल प्लेटफॉर्म फी कटती है। सो आपको मैं आगे बताऊंगा उसके बारे में। उसके बाद देखिए future and option. Future and option में बेसिकली यदि आप ट्रेडिंग करते हो तो देखिए फ्यूचर्स में यदि आप करते हो तो आपको minimum zero point zero five sorry zero point zero two percent of turnover और दस रुपये पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर ऑन इंट्राडे, ठीक है। तो अगेन सेम केस, यदि zero point zero two percent दस रुपये से नीचे होता है तो उतने कटेंगे, और दस रुपये से ऊपर हो रहा है तो फिर दस ही रुपये कटेंगे। और ऑप्शंस में क्या होता है, यहाँ पे देखिए फिक्स है ten rupees पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर, ठीक है। देन हम नीचे चलते हैं, यहाँ पे देखिए ब्रोकरेज कैलकुलेटर अभी मैं एंड में बताऊंगा आपको। उसके बाद देखिए स्टॉक के अदर, यदि आप स्टॉक परचेस करते हो तो उसके अदर ट्रेड चार्जेस क्या लगेंगे, ठीक है। ये बेसिकली गवर्नमेंट की तरफ जाते हैं, ठीक है। देखिए ब्रोकरेज यहाँ पे zero point zero one per executed order. Then exchange turnover charges zero point zero zero three four five for turnover for N S E यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे, और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे आप लेते हो तो उसमें zero point zero zero three percent turnover charges लगेंगे। उसके बाद जीएसटी देखिए eighty percent sorry eighteen percent on brokerage and exchange turnover charges, ठीक है। तो ये सारे आपको लगने ही है, आप किसी भी ब्रोकर में जाओ। सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन चार्जेस देखिए zero point one percent of turnover on buy and sell order. Then SEBI turnover fees देखिए zero point zero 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 five percent of turnover, और स्टैम्प ड्यूटी यहाँ पे zero point zero one five percent of turnover on buy orders. इतने चार्जेस आपको लगेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे स्टार मार्क करके additional twenty rupees plus GST on system of auto square off. अब ये क्या होता है देखिए, इंट्राडे में आपने यदि कोई शेयर खरीदा है और आप उसे बेचना भूल गए, ठीक है, सेल किया लेकिन बेचना भूल गए, तो सिस्टम क्या करेगा, जैसे उसका टाइमिंग हो जाएगा ऑटोमेटिकली उसे बेच देगा। तो इस केस में आपको additional twenty rupees plus GST Paytm money को देना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए customer residing residing in Sikkim are exempt from stamp duty charges, तो ये अलग अलग ब्रोकर के लिए अलग अलग हो सकता है, ठीक है। उसके बाद देखिए डिपॉजिटरी चार्जेस, यहाँ पे देखिए डीपी चार्जेस बोलते हैं हम, तो यहाँ पे जीरो लिखा है, ठीक है, deposit depository participant AMC charges देखिए जीरो। उसके बाद देखिए DP charges for delivery sale order, अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे देखिए दस रुपये लगेंगे यदि आप कोई शेयर खरीदते हो आज, पाँच दस दिन बाद उसकी प्राइस बढ़ जाती है और वहाँ पे आप बेचते हो उसे, तो दस रुपये आपके डीपी चार्ज यहाँ पे डिलीवरी सेल ऑर्डर के लिए कटेगा। तो ध्यान रखिएगा, यदि आप चार सौ रुपये में शेयर खरीद रहे हो और चार सौ दस रुपये आपका प्रॉफिट हो रहा है, तो इस केस में यदि आप बेचोगे तो दस रुपये तो आपको डीपी चार्ज ही देना पड़ेगा, ठीक है। तो इस केस में आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बेचते समय तो ज़्यादा प्रॉफिट हो तभी बेचना। उसके बाद देखिए रीमेट चार्जेस और डीमैट चार्जेस सेम है, two fifty rupees per for hundred shares including the deposit transaction charges. Demat charge भी same two fifty plus hundred sorry two fifty rupees for per hundred shares including the depository transaction charge. उसके बाद देखिए मार्जिन प्लेस चार्जेस है rupees ten per transaction including the depository transaction charges. Then off market transaction transfer from demat account, ठीक है, तो दस रुपीज़ यहाँ पे per transaction including the depository transaction charge, okay. For receiving securities in demat account buy में नील। उसके बाद देखिए अदर चार्जेस में और क्या लगते हैं। अब देखिए और एक अदर चार्जेस में आपको लगेंगे, जब आप फंड ऐड करते हो पेटीएम मनी में तो नेट बैंकिंग के थ्रू करते हो तो दस रुपये प्लस जीएसटी आपको हर फंड एडिशन पे लगेगा। एंड यदि यूपीआई के थ्रू करते हो, यूनाइटेड पेमेंट इंटरफेस के थ्रू, तो वहाँ पे ज़ीरो है। तो रिकमेंड करता हूँ यूपीआई से ही कीजिए। उसके बाद देखिए over due interest charges one point five percent charge monthly on outstanding bill, margin amount if not paid within due date, GST not applicable. यहाँ पे देखिए ये फ्यूचर ऑप्शन के लिए बेसिकली जो ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए यदि या बेसिकली क्या करता है ब्रोकर मार्जिन प्रोवाइड करता है, और मार्जिन प्रोवाइड करने की वजह से क्या करते हैं कई लोग ज़्यादा शेयर खरीद लेते हैं, और यदि लॉस होता है तो फिर क्या होता है, जो लॉस के पैसे होते हैं वो पेटीएम मनी को देना होता है। तो यदि कोई किसी वजह से पैसा नहीं दे पाता तो उसे डेढ़ परसेंट मंथली चार्ज यहाँ पे लगेगा, ठीक है, उस अमाउंट पे।
उसके बाद देखिए फिजिकल स्टेटमेंट कुरियर से आप बुलाना चाहते हो तो आपको रिक्वेस्ट के तीन सौ रुपये देने पड़ेंगे और कुरियर का चार्ज यहाँ पे तीन सौ रुपये आपको लगेगा, यानी टोटल सिक्स हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे लगेंगे। उसके बाद देखिए, अब देखिए एनुअल प्लेटफॉर्म फीस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए annual platform fee three hundred per annum, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। उसके बाद डिजिटल केवाईसी चार्जेस, यानी फर्स्ट टाइम आप केवाईसी करोगे तो उसके टू हंड्रेड वन टाइम लगेंगे सिर्फ जब आप केवाईसी करोगे। उसमें क्या होता है, सिग्नेचर वगैरह अपलोड करना होता है, फोटो वगैरह मैंडेट करना पड़ता है जब आप अकाउंट ओपन करते हो, डीमैट अकाउंट ओपन करते हो। तो बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे यदि आप डीमैट अकाउंट ओपन करना नहीं जानते हैं तो। उसके बाद देखिए आईपीओ एप्लीकेशन चार्जेस, तो देखिए इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, यदि कोई कंपनी लिस्ट होती है जब शेयर मार्केट में तो उसका आईपीओ होता है, तो यदि उसके लिए आप सब्सक्राइब करना चाहते हो तो उसका, यदि आप एप्लीकेशन करना चाहते हो तो उसका कोई चार्ज नहीं, ज़ीरो है, ठीक है। और जब आप लेते हो उसके लॉट में शेयर लेना होता है, उसकी भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा। उसके बाद देखिए कॉल एंड ट्रेड ऑर्डर, अब देखिए ये कॉल एंड ट्रेड की सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं यदि आपका कोई इंटरनेट सही से काम नहीं कर रहा है, कुछ नहीं हो रहा है और आप ट्रेड करना चाहते हो, और यदि कॉल करते हो इनके कस्टमर केयर में और बोलते हो कि मेरे बिहाफ पे आप जो है ये परचेस कर लो शेयर, तो उसमें क्या होता है देखिए आपको यहाँ पे चार्ज देना पड़ेगा थ्री हंड्रेड पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर, हर ऑर्डर के तीन सौ रुपये इनको देने पड़ेंगे। उसके बाद देखिए मॉडिफिकेशन इन सी एम एल यहाँ पे पच्चीस पर रिक्वेस्ट, ठीक है। तो ये सारे चार्जेस यहाँ पे लिखे हुए हैं, कुछ डिस्क्लेमर भी दिया हुआ है, ठीक है। तो आप देख सकते हो, और मैं पेटीएम मनी के वेबसाइट में ही हूँ, ऑफिशियल बेसिकली ऐप में ही हूँ, और इनके सारे जो है मैंने आपको चार्जेस यहाँ पे बता दिए। अब देखिए हम एग्जाम्पल पे चलते हैं, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो एग्जाम्पल ही है, उससे आप अच्छे तरीके से समझोगे। तो चलिए ब्रोकरेज कैलकुलेटर पे हम चलते हैं। ओके, तो ये कम्प्लीटली ब्रोकरेज कैलकुलेटर चालू हो गया। अब देखिए बाय प्राइस फॉर एग्जांपल कोई एक पर्टिकुलर कंपनी का शेयर है, हंड्रेड रुपीज़ उसकी बाय प्राइस है, सेल प्राइस है एक सौ दस रुपये, ठीक है, क्वांटिटी पचास है, तो हम इसे एक ही रखते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड हो सके। ओके, अब देखिए यहाँ पे देखिए एन एस ई हम सिलेक्ट करते हैं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो यदि इंट्राडे में आप ट्रेडिंग करते हो तो देखिए ब्रोकरेज कितना लगा, ज़ीरो पॉइंट वन वन। उसके बाद एक्सचेंज टर्नओवर चार्जेस लगेंगे zero point zero one, G S T लगेगी आपकी zero point zero two, security transaction charge लगेगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, उसके बाद सेबी टर्नओवर फीस लगेंगी यहाँ पे almost zero zero, stamp duty zero, ठीक है। यहाँ पे देखिए टोटल चार्जेस फॉर टर्नओवर यहाँ पे अब देखिए हंड्रेड रुपीज़ का है, हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ में हमने बेचा, तो यहाँ पे टोटल टर्नओवर आपका कितना हुआ दो सौ दस रुपये। तो उसका जो चार्ज लगेगा यहाँ पे इंट्राडे का वो पॉइंट वन सेवन लगेगा, ये टोटल चार्ज इसको मिला के, ठीक है। ब्रोकरेज, एक्सचेंज टर्नओवर, जीएसटी ट्रांजेक्शन, ये जो सभी मिला के ये ज़ीरो पॉइंट वन सेवन होता है। तो आपका देखिए नेट प्रॉफिट स्लैश लॉस यहाँ पे दिखाएगा नौ रुपये एंड एटी थ्री पैसे यहाँ पे आपको लगेंगे। और ओके, तो यहाँ पे नो प्रॉफिट सेल प्राइस भी दिखाई गई है। हंड्रेड पॉइंट वन फाइव पे आप बेचते हो तो यहाँ पे कोई भी आपको प्रॉफिट और लॉस यहाँ पे नहीं होगा। अब देखिए डिलीवरी में, डिलीवरी में क्या होगा, ब्रोकरेज ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू लगेगा, एक्सचेंज टर्नओवर चार्जेस आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लगेंगे, G S T zero point zero one लगेगा, सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन चार्जेस यहाँ पे पॉइंट टू वन रुपीज़ लगेगा, ठीक है, डिलीवरी में। ओके, उसके बाद देखिए सेबी टर्नओवर फीस यहाँ पे zero, stamp duty zero point zero two, point two seven आपको टोटल ये चार्जेस लगेंगे और यहाँ पे net profit loss nine point seven three ये लगेगा। तो ये आप यहाँ से ब्रोकरेज कैलकुलेट कर सकते हो, यहाँ पे कैलकुलेटर भी दिया हुआ है। तो आप देखिए ये जितना प्राइस बढ़ेगा, जैसे कि मान के चलिए मैं चार सौ रुपये करता हूँ, ओके थाउजेंड रुपीज़ करता हूँ और हमने बेचा इसे ग्यारह सौ रुपये में और क्वांटिटी वन, तो इस केस में देखिए ये अमाउंट भी बढ़ेगा। जैसे देखिए brokerage one point zero five rupees, then zero point zero seven, ऐसे कुल मिला के zero point two zero two eight point two eight, तो कुल मिला के यहाँ पे क्या होगा, देखिए इक्कीस सौ का आपको टर्नओवर होगा, वन पॉइंट सिक्स थ्री आपको यहाँ पे टैक्सेस वगैरह सभी देने पड़ेंगे, जो ब्रोकरेज वगैरह रहेगा one point six three rupees और आपका यहाँ पे नेट प्रॉफिट नाइन्टी एट रुपीज़ रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। डिलीवरी में थोड़ा कम रहता है, nine ninety seven point six four रहेगा और इसका चार्जेस जो कटेगा टोटल वो टू रुपीज़ थर्टी सिक्स पैसा। तो ये सारी चीज़ें आप कैलकुलेट कर सकते हो और उसके हिसाब से जो है आ, कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आ, एक चीज़ स्टार मार्क करके बताई गई है, above calculator does not include platform fees, depository charges, auto square off charges and other fees. Refer to the account opening form detail charges and fees. Customer residing in seeking extend from stamp duty charges. तो देखिए यहाँ पे ये चार्जेस नहीं जोड़े गए हैं, ठीक है, प्लेटफॉर्म फी, डिपॉजिटरी चार्जेस और ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस और कुछ फीस। तो ध्यान रखिएगा ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट करके नीचे, और आप कौन सा ब्रोकर यूज़ करते हैं वो भी मुझे कमेंट करके बताइए। एंड आपको ये वीडियो अच्छी लगी हुई तो ज़रूर लाइक कीजिए, और आपके कोई सजेशन होंगे किसी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं मुझसे तो ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए ताकि मैं आपके लिए वीडियोस बना सकूँ। थैंक यू वेरी मच दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, and have a nice day.